हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। फ्रेंड्स, यह वीडियो उन लोगों के लिए खास होने वाली है जो टैली पे वर्क करते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में उन लोगों के लिए खास इसलिए होने वाली है जो टैली पे वर्क करते हैं क्योंकि यह ऑटोमेटिक backup सॉफ्टवेयर है। टैली का यह ऑटो backup ले लेगा। फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है उनके लिए जो मैनुअली backup लेते हैं, कभी-कभी backup लेना भूल भी जाते हैं, जिससे उनका कुछ डाटा का लॉस हो जाता है कब जब किसी वायरस का अटैक होता है। फ्रेंड्स, यह ऐसा ही कमाल का सॉफ्टवेयर है जो आपके backup को जिप में कन्वर्ट करके रखेगा, जिससे आपके कोई वायरस का अटैक होगा तो डाटा का लॉस नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं चलता हूं मेरे कंप्यूटर के सिस्टम पर और आपको बताता हूं कि यह टैली का backup आप कैसे ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए कंप्यूटर के स्क्रीन पर और आपको डिटेल से समझिए इस सॉफ्टवेयर के बारे में।
फ्रेंड्स, मैं आ चुका हूं इस समय मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले गूगल में सर्च करना है C O B I N backup और फर्स्ट जो इसमें आ रहा है W W W dot C O B I A N S O F T dot C O M, इस साइट पे हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, इसके लिए हमें जाना है इस साइट पर और इस पे हमें सबसे पहले क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसी पे ही क्लिक करूँगा। तो फ्रेंड्स, मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद फ्रेंड्स हमें इस पे क्लिक करना है इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए। फ्रेंड्स, यह बिल्कुल ही फ्री सॉफ्टवेयर है और आप इससे कितना भी backup, मतलब, अ, 365 दिन तक लगातार ऑटोमेटिक backup ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उसके बाद हमें इस पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, मैं इस पर भी इस पर क्लिक कर देता हूं और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, इसमें नीचे एक ऑप्शन आएगा, यहाँ से हमें डाउनलोड कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ से डाउनलोड करने के लिए हमें सबसे पहले इसके जो कौन-कौन सी विंडोज़ में ये सपोर्ट करता है हमें वो भी देख लेना है। तो फ्रेंड्स, यह देख लेना है। उसके बाद इसका जो लेटेस्ट वर्जन है वो आया हुआ है। यह बिल्कुल ही फ्री सॉफ्टवेयर है फ्रेंड्स, इसमें आपको एक भी रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इससे आप tally backup भी आसानी से ले पाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इस पर अब क्लिक कर देता हूं और इस पर क्लिक करने के बाद यह सॉफ्टवेयर यहाँ डाउनलोड हो जाएगा, जो कि मेरे डेस्कटॉप में पहले से ही डाउनलोड है। तो फ्रेंड्स, जो कि मेरे डेस्कटॉप पे डाउनलोड है, तो इसको मैं इंस्टॉल कर लेना है। इस पे आपको बस सिंपली डबल क्लिक करना है और इंस्टॉल यह हो, होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर 2 से 3 मिनट में यह इंस्टॉल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने मेरा यहाँ पे इंस्टॉल हुआ है, तो यह मेरा backup इसमें इंस्टॉल है। तो फ्रेंड्स, अब मैं चलता हूँ मेरे टैली का backup आपको किस तरह लेना है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें दो लोकेशन इसमें डिफाइन कर लेनी है। फ्रेंड्स, मैं आपको इस पर क्लिक करके बता देता हूँ दो लोकेशन कौन सी डिफाइन करनी है। फर्स्ट वो लोकेशन जहां से हमें डाटा का backup लेना है, जहां मतलब आपने टैली डाटा का backup रखा हुआ है वो। सेकंड, आपको कौन सी जगह backup में जाना है। तो फ्रेंड्स, मैं इस समय आपको इसे फुल स्क्रीन कर देता हूं और आपको बताता हूं। तो फ्रेंड्स, मैं चला गया फ्रेंड्स, यह वो सॉफ्टवेयर है जहाँ पे मेरा टैली का BACKUP है और सेकंड मुझे जहाँ पे इस BACKUP को रखना है वो वन ड्राइव का एक फॉर्मल फॉर्मूला है। ये मतलब जब आप वन ड्राइव इसमें इंस्टॉल कर लोगे तो उसमें भी बन जाओगे, या आप, आप एक सिंपली एक टैली डाटा BACKUP नाम से एक सॉफ्टवेयर फोल्डर बना सकते हैं, उसमें भी आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको मैं बता दूं, जैसा ही इसमें ओपन हो जाएगा तो आपको प्लस पे क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद जो भी टास्क है आपको इसमें टाइप कर देना है, जैसे टैली डाटा BACKUP. तो मैंने पहले ही इसमें यहाँ पे किया हुआ है, वही आपको एडिट करके बता देता हूँ। ये रहा। तो फ्रेंड्स, इसमें जर्नल पे जाना है, जर्नल में आपको नेम डाल देना है, बाकी इसमें जो भी रैंडमली अपडेट है उसको रहने देना है और फुल BACKUP पे आपको क्लिक कर देना है। फर्स्ट सेकंड पे आपको आना है। सेकंड पे आने के बाद यह वो BACKUP है जहां से आपको BACKUP लेना है। यह वो BACKUP है जहां से आपको BACKUP लेना है और दूसरा वहां है जहां पे आपका BACKUP जाना है। तो फ्रेंड्स, यह भी बिल्कुल सिंपल है। और उसके बाद मैं आपको बता देता हूं थर्ड पे यह शेड्यूल। शेड्यूल का ऑप्शन किस लिए है? शेड्यूल का BACKUP, शेड्यूल का ऑप्शन इसलिए है, शेड्यूल पे आपको करना क्या है, इस पे आपका कितना BACKUP, मतलब कौन से टाइमिंग में आपको BACKUP रखना है। ये टाइमिंग डेट तो आपको नहीं डालना है, डेली अपडेट लेना है, जो भी आपका है डेली वीकली जो भी आप BACKUP रखना चाहते हो, मैं डेली रखता हूँ। ओके, उसके बाद इसमें मैंने टाइमिंग डाला है मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक, क्योंकि मैंने दो BACKUP सेट किया हुआ है, एक मॉर्निंग नौ बजे और एक शाम को छः बजे। तो इसके बाद आपको आना है डायनेमिक पे। फ्रेंड, डायनेमिक पे आने के बाद आपको इसमें नॉर्मल रखना है। उसके बाद कॉपी, जैसे आपको आज डेट है फर्स्ट, तो एक से लेके पाँच तारीख तक का BACKUP लेगा। जैसे ही आपका छः तारीख का BACKUP लेगा, एक तारीख का डिलीट हो जाएगा। अगर आप इसमें दस कर दोगे तो एक से लेके दस तारीख तक का BACKUP लेगा, मतलब दस BACKUP हो गया। उसके बाद जब आपका ग्यारहवां तारीख का BACKUP लेगा तो एक तारीख का डिलीट हो जाएगा, दो से लेके ग्यारह तक, मतलब दस BACKUP ही आपके पास अवेलेबल रहेंगे। फ्रेंड्स, यह सुविधा मुझे इस BACKUP सॉफ्टवेयर की बहुत अच्छी लगी। फ्रेंड्स, आप भी कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं ये सॉफ्टवेयर में आपको इस सॉफ्टवेयर में यह BACKUP की सुविधा आपको अच्छी लगी या नहीं। तो उसके बाद हम आते हैं अचीवर्स में। उसके बाद आपको इसमें सेवन जिप में, जिप में, नॉन जिप, जो सा भी BACKUP चाहिए, मुझे जिप फाइल में चाहिए क्योंकि जिप फाइल में फाइल करप्ट नहीं होती। उसके बाद इसमें सब कुछ ऑटोमेटिकली रखना है और उसके बाद आपको अगर इसमें पासवर्ड लगाना है तो आप पासवर्ड लगा सकते हैं, मुझे नहीं लगाना तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद फिल्टर, फ्रेंड्स tally backup में अगर आप BACKUP टैली का कुछ ले रहे हो डाटा BACKUP, तो फ्रेंड्स आपको इसमें जाकर एक फाइल में टाइप करना है स्टार टी एस एफ। इसको आपको हमेशा एक्सक्लूड में रखना है, एक्सक्लूड में, एक्सक्लूड नहीं एक्सक्लूड में रखना है, जिससे ये, ये जो टी एस एफ नाम की फाइल है उसको बाहर करके ये BACKUP लेगा, जिससे tally backup remove, tally backup की फाइलें रिमूव नहीं होंगी। तो फ्रेंड्स इसको आपको नोट कर लेना है। इसको आपको क्या करना है यह मैं आपको बता चुका हूं, इसको आपको थोड़ा ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको दोबारा इसमें एडिट कर देता हूं। जैसे ही आपको ऐड पे क्लिक करना है, स्टार टी एस एफ लिख के ओके कर देना है। यह फाइल इसमें से रिमूव हो जाएगी और आपको इसमें कुछ नहीं करना है और ओके प्रेस कर देना है। यह ऑटोमेटिकली आपका 9 बजे backup ले लेगा। उसके बाद मैं, मैंने सेकंड backup भी ऐसे ही सेट किया हुआ है बस टाइमिंग में। तो फ्रेंड्स अब मैं चलता हूँ मेरे जहाँ पे मैंने backup लिया हुआ है उस स्क्रीन पर। तो मैं जाता हूँ, ये रहा जहाँ पे मैंने backup लिया हुआ है, ये रहा। फ्रेंड्स आप देख रहे हो मैंने पाँच बैक, पाँच backup का रखा हुआ था, तीन backup का, सॉरी तीन का रखा हुआ है, पाँच का मैंने जस्ट अभी किया है। तो मैं आपको बता दूं, इसमें जैसे मैंने इसको फिल्टर किया तो देखो ट्वेंटी सेवन की डेट का है, इसमें देखो पहले डेट आ रहा है, उसके बाद टाइमिंग आ रहा है, पहले फाइल का नाम है, उसके बाद डेट आ रहा है, उसके बाद टाइमिंग आ रहा है। सुबह दस बजे लेता है, उसके बाद शाम को अट्ठारह बजे, फिर अट्ठारह बजे, फिर नौ बजे, ये जो भी है इसको डेट वाइज सेव हो जाएगा। फ्रेंड्स यह फीचर बहुत ही अच्छा है, अगर आप इसको यूज लेंगे तो tally backup आसानी से रख पाओगे, इससे आपका और यह सारा ऑटोमेटिकली जनरेट होता है। फ्रेंड्स यह फ्रेंड्स आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स ऐसे ही backup, ऐसे भी अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर और ट्रिक्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। Friends thank you.